नमस्ते बच्चों, आज हम कक्षा चार के पाठ चार खेल प्रतियोगिता पढ़ेंगे। खेल की तैयारी। नीलम के विद्यालय में इस वर्ष पंचायत स्तर की खेल प्रतियोगिता का आयोजन होना था। अध्यापक जी ने सभी अध्यापक की बैठक बुलाकर काम बांट दिए। अब अध्यापकों को अपने काम से संबंधित दल तैयार करने थे। नीलम के कक्षा अध्यापक जी को मैदान की व्यवस्था का काम मिला था। अध्यापक जी ने अपने दल में नीलिम, आरिफ, मंगल और नंदनी को लिया। कक्षा पाँच, इस दल में कक्षा पाँच के चार, कक्षा तीन के भी चार बच्चे थे। सब मिलकर आपस में कार्य की योजना बनाए। अब नीलम के विद्यालय में खेल प्रतियोगिता का पंचायत स्तर पे आयोजन होना था और इसमें प्रधानाध्यापक जी ने नीलम के अध्यापक को मैदान की व्यवस्था का कार्य सौंपा। उन्होंने कक्षा पाँच के चार और कक्षा तीन के भी चार चार बच्चों का एक दल बनाया और उन बच्चों ने मैदान में खेल की क्या क्या व्यवस्था करनी है, ये आपस में बांट लिया। तो बच्चा, अभी हमने खेल प्रतियोगिता पढ़ी थी, जिसमें नीलम के अध्यापक ने उनको खेल के, खेल से संबंधित कुछ कार्य सौंपे थे। मैदान में क्या क्या खेल की व्यवस्था करनी है और मैदान को किस तरह से सही ढंग से सजाना है, ये भी बताया था। इसके कुछ प्रश्न है, ये आपको अपनी गृह कार्य में करने हैं। तो इसमें पहला क्वेश्चन है, आपने कौन कौन से खेल खेले हैं? आपको इसमें बताना है कि आपने कौन कौन से खेल खेले हैं। दूसरा प्रश्न है, आपके स्कूल में कौन से खेल का मैदान है? आपको इसमें बताना है कि आपके स्कूल में कौन से खेल का मैदान है। कबड्डी का है खो खो का है, क्रिकेट का है, बैडमिंटन का है या कोई अन्य है, ये आपको इसमें बताना है। धन्यवाद।